नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा, आप देख रहे हैं ABNN NEWS। कांग्रेस की पूर्व सांसद और वर्तमान में महिला इकाई की अध्यक्ष सुष्मिता देव ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने इस्तीफे की जानकारी सोनिया गांधी को पत्र के माध्यम से दी। हालांकि सुष्मिता देव का पार्टी से इस्तीफा देना कांग्रेस के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। दरअसल सुष्मिता देव 2014 के लोकसभा चुनाव से असम की सिलचर सीट से कांग्रेस पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़कर सांसद बनी थी। इसके बाद उन्हें ऑल इंडिया महिला कांग्रेस का कार्यभार भी दिया गया, लेकिन असम विधानसभा चुनाव में हार के बाद सुष्मिता देव का इस्तीफा कांग्रेस के लिए और भी बड़ी मुसीबत बन गया है। बता दें कि इस्तीफा देने से पहले ही सुष्मिता देव ने कांग्रेस पार्टी का WhatsApp ग्रुप भी छोड़ दिया था। वहीं उन्होंने Twitter से अपना बायो भी हटा लिया, जिसके बाद अब उन्होंने खुद को बायो में कांग्रेस पार्टी का पूर्व नेता बताया है। दरअसल यह कदम सुष्मिता देव ने तब उठाया जब Twitter ने उनके अकाउंट को निलंबित कर दिया है। सुष्मिता भी उन नेताओं में से एक है जिनका Twitter अकाउंट राहुल गांधी के साथ निलंबित किया गया है। सुष्मिता देव के पार्टी छोड़ने से कांग्रेस पार्टी के अंदर ही सवाल उठने शुरू हो गए। कार्ति चिदम्बरम इस पर विचार करने की बात कह रहे हैं। वहीं कपिल सिब्बल ने युवा नेताओं के इस तरह कांग्रेस पार्टी छोड़कर जाने पर सवाल उठाए हैं। कार्ति चिदम्बरम ने सुष्मिता देव के इस्तीफे पर लिखा, हमें इस बात पर गहन विचार करने की जरूरत है कि सुष्मिता देव जैसे लोग पार्टी छोड़कर क्यों जा रहे हैं। इस पर विचार करने से हटना नहीं चाहिए। वहीं कपिल सिब्बल ने लिखा, सुष्मिता देव ने कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। ऐसे में जब युवा नेता पार्टी छोड़कर जाते हैं तो हम बूढ़ों को इसे मजबूत करने के हमारे प्रयासों के लिए दोषी ठहराया जाता है। पार्टी आगे बढ़ती रहती है, आंख अच्छी तरह बंद करके। हालांकि टीएमसी सूत्रों के मुताबिक सुष्मिता टीएमसी नेतृत्व के संपर्क में हैं और जल्द ही कोलकाता पहुंचकर ममता बनर्जी या अभिषेक बनर्जी से मिल भी सकती हैं। जानकारी के लिए बता दें कि सुष्मिता देव असम बंगाल के बड़े नेता संतोष मोहन की बेटी हैं। वे असम की सिलचर सीट से सांसद भी चुनी गई थी। ऐसे में फिलहाल वे ऑल इंडिया महिला कांग्रेस की अध्यक्ष थी। फिलहाल टीएमसी या सुष्मिता की तरफ से अभी कुछ साफ नहीं कहा गया है। हालांकि इस बीच उनके बीजेपी में जाने की अटकलें भी लगाई जा रही थी, जिसे स्पष्ट करते हुए असम बीजेपी के महासचिव डॉक्टर राजदीप राय ने कहा कि ऐसा नहीं है। वह बोले, सुष्मिता देव बीजेपी ज्वाइन नहीं कर रही हैं और न ही वह हमारे किसी सीनियर नेता के संपर्क में है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।